Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे pghl company के बारे में। तो इस स्टॉक में हमें आगे के लिए क्या करना चाहिए, अपना पोजीशन अभी यहाँ से एग्जिस्ट कर लेना चाहिए या तो फिर होल्ड करके चलना चाहिए, या तो फिर कोई फ्रेंड्स आप इस स्टॉक को इस लेवल पे बाय करके चल सकते हैं। ठीक है, जो भी है मैं अपना एनालिसिस करेंगे और मैं अपना व्यू ज़रूर बताऊंगा आपको, लेकिन आपको जो भी करना है अपना खुद का एनालिसिस पे करना है, वीडियो से आपको देख के थोड़ा सा समझना है। ठीक है, अभी चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको एक बार बता दूं, यहाँ पे एक स्मॉल कैप स्टॉक का वीडियो अपलोड किया हुआ है। ये वीडियो को आप देख के ये जो स्टॉक्स है बढ़िया सा स्टॉक्स सब सिलेक्शन किया हुआ है, आप लेके चल सकते हैं। लेकिन उसमें आपको पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके उसमें इन्वेस्टमेंट करना है। ऐसा नहीं है कि सारे स्टॉक्स आपको स्मॉल कैप का उठा लेना है, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको कुछ लार्ज कैप का स्टॉक भी लेना है, जो कि यहाँ पे उस वीडियो में सिलेक्शन किया हुआ है, जो कि 20 बेस्ट स्टॉक्स है। ये सब लार्ज कैप स्टॉक है, इसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं swingtrade के लिए, और इसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं, ये स्मॉल कैप स्टॉक है। ठीक है, जहाँ पे रिटर्न ज़्यादा होता है वहाँ पे रिस्क भी थोड़ा सा होता है, ये भी आपको सोचना पड़ेगा, ये भी आपको मानना ही पड़ेगा। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जो बात करेंगे हम pghl company के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स अगर देखते हैं, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि फार्मा इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है, जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनी है। 8300 मार्केट कैप है। इसका अगर ROC देखते हैं 29 का ROC है, डेट फ्री कंपनी है और प्रमोटर प्लेज 0 है। ऑल टाइम हाई अगर हम देखते हैं 7500 इसका ऑल टाइम हाई है। अभी जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है इसका 5008 का करंट मार्केट प्राइस पे चल रहा है। ठीक है, अगर इसी हिसाब से हम इसका प्रॉफिट लॉस एक बार देख लेते हैं, जो कि सितंबर क्वार्टर में लास्ट सितंबर में 264 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ था। अभी का जो सितंबर में यहाँ पे 273 करोड़ का सेल्स हुआ है। सेल्स में तो ईयर ऑन ईयर थोड़ा सा ग्रोथ दिखाया है, लेकिन अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं यहाँ पे गिरावट बिल्कुल नज़र आ रहा है, जो कि 285 से 273 हो गया है। तो इस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट भी एक बार देख लेते हैं, अगर ईयर ऑन ईयर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट में डिक्लाइन बिल्कुल नज़र आ रहा है, जो कि 59 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था लास्ट सितंबर में। अभी का अगर सितंबर में देखते हैं यहाँ पे 55 करोड़ का यहाँ पे नज़र आ रहा है प्रॉफिट, तो बिल्कुल डिक्लाइन हुआ है। अगर इसी हिसाब से ईयर ऑन ईयर भी डिक्लाइन हुआ है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो भी यहाँ पे डिक्लाइन है। लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट देखते हैं यहाँ पे 173 करोड़ का प्रॉफिट आया है। तो इसका जो लास्ट चार क्वार्टर का अगर सेल्स भी देखते हैं 1018 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है। सेल्स में तो इतना ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। अगर इसी हिसाब से हम बैलेंस शीट जाके एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे बैलेंस शीट में रिजर्व 890 करोड़ का था, अभी 687 करोड़ का रिजर्व है। तो इसी हिसाब से अगर हम यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग भी एक बार देख लेते हैं, प्रमोटर का होल्डिंग जो है 51.82 करोड़ का, सॉरी 51.82% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। इनका जो प्रमोटर है यहाँ पे देखिए procter and gamble overseas है, यहाँ पे इनका प्रमोटर है। तो इस हिसाब से अगर हम FII का भी डाटा देख लेते हैं, यहाँ पे FII ने थोड़ा सा स्टेक भी सेल किया है, जो कि लास्ट क्वार्टर में उनका था 6.45% का, अभी 5.88% का यहाँ पे स्टेक है। तो इस हिसाब से अगर हम DI का भी डाटा देखेंगे तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड में जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है तो यहाँ पे इन्होंने स्टेक सेल किया है, जो कि अराउंड 3% 3.5% स्टेक सेल किया है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। अगर यहाँ पे पब्लिक का देखेंगे तो पब्लिक का स्टेक यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, जो कि 33.94% का है। तो अगर इसी हिसाब से हम जाके देखेंगे इसका <clears throat> last trading session का एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे 2 तारीख को यहाँ पे एक्स डेट था, जो कि डिविडेंड का। डिविडेंड अगर देखेंगे कंपनी ने अनाउंस किया है मीटिंग में, रिजल्ट में अनाउंस किया है, जो कि डिविडेंड है 40 रुपीज़ का डिविडेंड पर शेयर है। उसके साथ में स्पेशल जो डिविडेंड है 90 रुपीज़ का है। तो इस हिसाब से पर शेयर के हिसाब से हमें 130 रुपीज़ का डिविडेंड मिलेगा, ठीक है। तो अगर इस हिसाब से हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन का डिलीवरी भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 64% का डिलीवरी फ्रेंड से उठाया गया है। तो लेकिन आगे हम देखेंगे तो ये स्टॉक में हमें क्या करके चलना चाहिए, तो सेल करेंगे कि बाय करेंगे। अब अगर हम इस हिसाब से देखते हैं, स्टॉक बहुत बड़ा मोमेंटम में था, काफ़ी सालों से स्टॉक बहुत बड़ा मोमेंटम में था। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो हमेशा यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आता था और उसके बाद में स्टॉक फिर चलना स्टार्ट कर देता था, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 2016 को देखिए, उसके बाद में 2017 को देखिए, हर एक साल में एक बार यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में जरूर आता था, उसके बाद में स्टॉक चलना स्टार्ट कर देता था। यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास आया भी नहीं है, यहाँ पे 100 डे मूविंग एवरेज के पास में सपोर्ट लेके चलना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 100 डे मूविंग एवरेज के साथ में चल रहा था, उसके बाद में यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आया। फिर जब कोरोना हुआ, कोरोना में यहाँ पे काफ़ी बड़ा एक फॉल आया था, तो उसके बाद में स्टॉक बहुत बड़ा सा मोमेंटम में था, लेकिन स्टॉक में इतना बड़ा सा करेक्शन आया कि यहाँ पे 200 डेज को ब्रेक करके बिल्कुल अभी बिल्कुल सपोर्ट भी ब्रेक कर चुका है। यहाँ पे जो सपोर्ट था, यहाँ पे एक सपोर्ट जोन था, बिल्कुल सपोर्ट जोन को भी ब्रेक कर चुका है। अगर इस हिसाब से हम देखेंगे जो सपोर्ट एक था 5340 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, इस सपोर्ट को तो बिल्कुल तोड़ चुका है। तो इस हिसाब से काफ़ी सारा फ्रेंड्स का यही सवाल है, स्टॉक में से हम लॉस बुक करके निकल जाएं क्या? तो उनका जो सवाल है वो भी जेन्युइन सवाल है। तो उनका सवाल का जवाब यही मैं देना चाहूँगा फ्रेंड्स, कोई एक स्टॉक अगर कुछ फंडामेंटली अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो उस हिसाब से वो स्टॉक से हमें सेल करके निकल जाना चाहिए। मेरे हिसाब से कोई फंडामेंटली इतना ज़्यादा वीक नहीं हुआ है, क्योंकि प्रमोटर का होल्डिंग बिल्कुल स्ट्रांग है, ठीक है। प्रमोटर का होल्डिंग में कोई चेंज नहीं है, 51.82% का प्रमोटर का होल्डिंग है लास्ट 12 क्वार्टर से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसी हिसाब से अगर हम यहाँ पे देखेंगे एक स्मॉल कैप स्टॉक है, इस हिसाब से जो करेक्शन है, करेक्शन लाजिम हो सकता है, इसमें कोई हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अगर ROC देखेंगे तो 29 का ROC भी है और डेट भी बिल्कुल है ही नहीं, ठीक है, कोई कर्जा नहीं है कंपनी के ऊपर, प्रमोटर प्लेज भी देखेंगे कुछ भी नहीं है। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। कोई एक क्वार्टर का रिजल्ट अगर थोड़ा सा इम्पैक्ट पड़ता है उस हिसाब से हमें स्टॉक बिल्कुल सेल करके निकल जाना नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। ये चीज़ को हमें बिल्कुल नज़र रखना पड़ेगा। तो कभी भी कोई एक क्वार्टर में रिजल्ट ख़राब आ सकता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 68 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था, उस हिसाब से इम्पैक्ट पड़ा ना, यहाँ पे 16 करोड़ का हो गया था, उसके बाद में 34 करोड़ का हुआ है, तो अभी 55 करोड़ का हुआ है। तो इस हिसाब से हो सकता है नेक्स्ट क्वार्टर में एक बढ़िया सा रिजल्ट पेश करेगा कंपनी। तो जब इतना दिन हम इंतजार कर ही रहे हैं, देखिए जब जहाँ पे हम लोग ने पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, जब 6 मंथ से हम लोग इंतजार कर रहे हैं, मेरे हिसाब से और थोड़ा इंतजार करना भी चाहिए, क्योंकि हमें लॉस बुक करेंगे तो फिर कितना स्टॉक से लॉस बुक करेंगे। काफ़ी सारा स्टॉक ऐसा ही कंसोलिडेशन में जा सकता है, लेकिन कंपनी कोई फंडामेंटली कोई बुरा नहीं है। अगर हम स्टॉक का RSI भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए इसका कभी भी हर एक साल में ऐसा मौका आता है, ठीक है। यहाँ पे RSI देखिए, RSI का पूरा बुरा हाल है, कहाँ तक आ चुका है देखिए, यहाँ पे 26 पे RSI चल रहा है, ठीक है। और क्या गिरेगा, अब जहाँ पे जितना करेक्शन होना था करेक्शन हो चुका है, अभी और क्या करेक्शन होगा, अभी और करेक्शन का बिल्कुल गुंजाइश नहीं है। यहाँ पे तो स्टॉक चलना ही स्टार्ट करेगा, ठीक है। यहाँ पे सपोर्ट तोड़ दिया, आप बोलेंगे कि सपोर्ट तोड़ दिया अभी तो फिर क्या करेंगे, स्टॉक किधर भी जा सकता है। फ्रेंड्स ये जो होते हैं ना बड़े बड़े ऑपरेटर होते हैं, वो सपोर्ट तोड़ते इसीलिए कि ये जो न्यू इन्वेस्टर है ये स्टॉक में से निकल जाएंगे, तो उनका रीजन यहाँ पे आप निकल जाएंगे, यहाँ पे आपको डर के यहाँ से निकाल देंगे, ठीक है, आप निकल जाएंगे यहाँ से। तो इसीलिए आप यहाँ पे लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। स्टॉक का तो सपोर्ट कभी भी टूट सकता है, ठीक है। जब हैवी बिकवाली आता है उस टाइम पे स्टॉक का सपोर्ट तो टूटेगा ही, क्योंकि ये तो लार्ज कैप स्टॉक नहीं है, स्मॉल कैप स्टॉक है। अगर लार्ज कैप का स्टॉक का सपोर्ट जब टूट जाता है, ये तो स्मॉल कैप स्टॉक है, ये तो हमें बिल्कुल नज़र रखना चाहिए। तो इसी हिसाब से आपको स्टॉक को लॉस में सेल करने की ज़रूरत नहीं है। और जहाँ पे बाई की बात आता है, जहाँ पे फ्रेंड्स काफ़ी सारा फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि अभी इसी करंट मार्केट प्राइस से बाई करके चल सकते हैं क्या। फ्रेंड्स अगर आप बाय करना चाहते हैं तो भी बाय करके चल सकते हैं, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अभी RSI 27 पे आ चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। अगर आप रखेंगे ना एक साल आपका पोर्टफोलियो में, ये ऑल टाइम हाई बिल्कुल ज़रूर दिखाएगा। ये कोई मुझे कोई शक करने वाली बात नहीं है, ये बिल्कुल ऑल टाइम हाई को जाने का बिल्कुल पोटेंशियल रखता है, ठीक है, क्योंकि multibagger स्टॉक है। इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे ऑल टाइम हाई तक अगर आप रखते हैं तो आपको 50% का रिटर्न जरूर मिल सकता है, ठीक है। अभी जो मार्केट प्राइस चल रहा है 5000 के पास में, इसका जो ऑल टाइम हाई है 7500 के पास में है, तो आपको 50% का गेन बिल्कुल मिल सकता है एक साल में। लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा सा आप रुक जाइए, अभी इमीडिएटली पोजीशन मत बनाइए, स्टॉक में थोड़ा सा कंसोलिडेशन आने दीजिए, क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक यहाँ पे फॉल हो रहा है ना, तो यहाँ पे बिल्कुल स्टॉक रुक नहीं रहा है। यहाँ पे देखिए बिल्कुल आप स्टॉक एक कंसोलिडेशन जोन में जब चलता है उस टाइम पे आपको बाई करना होता है। यहाँ पे देखिए स्टॉक बिल्कुल फॉल हो रहा है, तो यहाँ पे तलवार की तरह स्टॉक यहाँ पे गिर रहा है, तो इसीलिए आप ये स्टॉक से बिल्कुल थोड़ा सा अभी इंतजार कीजिए, स्टॉक को एक बार गिरने दीजिए, उसके बाद में जब कंसोलिडेशन चालू करेगा ना उसके बाद में आप बाई कीजिए। भले 2-4% का अप पे बाई करेंगे, लेकिन एक बार कंसोलिडेशन होने दीजिए, उसके बाद में बाई कीजिए, ठीक है। क्योंकि इसी हिसाब से मुझे ऐसा भी लगता है ये स्टॉक यहाँ तक फॉल हो सकता है, ठीक है। ऐसा कोई गारंटी नहीं है, ऐसा कोई गारंटी नहीं है स्टॉक। मुझे ऐसा लगता है ये जो ये सपोर्ट जोन है ना, ये सपोर्ट जोन तक ज़रूर मुझे लगता है स्टॉक यहाँ पे रुक सकता है, ठीक है। ये एक ज़रूर एक सपोर्ट जोन निकल करके आता है जो कि 4800 का लेवल बिल्कुल स्टॉक को यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ से स्टॉक फिर चलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से जब चलेगा तो वो स्टॉक फिर रुकेगा भी नहीं है, ठीक है ना। स्टॉक जब इतना बड़ा सा फॉल होता है, जब चलना स्टार्ट होता है तो आपका टारगेट अचीव हो ही जाएगा एक साल में। देख लीजिए फ्रेंड्स, अगर आपको बाय करना है तो इस लेवल का जरूर इंतजार कीजिए, जो कि 4800 का लेवल तक आप जरूर इंतजार कीजिए। 4800 का लेवल जब आता है तो आप बाय करके चल सकते हैं, नहीं तो स्टॉक को थोड़ा सा कंसोलिडेशन होने दीजिए, उसके बाद में फिर आप बाय करके चलिए। एटलीस्ट ये 4-5 कैंडल को बनने दीजिए, उसके बाद में फिर आप बाय करके चल सकते हैं। स्टॉक अभी गिर रहा है, फॉल हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन जब चालू हो जाएगा उसके बाद में आप बाय कीजिए, आपको बढ़िया सा टारगेट मिल सकता है। हाँ ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो में पोजीशन बनाना है, आप खुद का एनालिसिस पे पोजीशन बनाइए, मेरा कहने पे बिल्कुल पोजीशन मत बनाइए। आप खुद का एनालिसिस बेस पे जब पोजीशन बनाएंगे, स्टॉक में जब फॉल होगा फिर भी आपको कॉन्फिडेंट बिल्ड होगा कि स्टॉक को बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकते हैं या तो फिर होल्ड करके चल सकते हैं। अगर आप मेरा कहने पे बाय करेंगे, जब स्टॉक में फॉल होगा इमीडिएटली आप लॉस बुक करके निकल जाएंगे। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप स्टॉक मार्केट आए हैं लॉस बुक करने के लिए, मैं चाहता हूँ आप स्टॉक मार्केट में आए हैं अच्छा सा गेन ले, आप स्टॉक को पेशेंस के साथ में होल्ड करें, ठीक है। साल में कैसे 30-40% का गेन ले सकते हैं, आराम से पोर्टफोलियो को 2 साल 2.5 साल में डबल कर सकते हैं, यही आपका एम होना चाहिए, ठीक है। तो मैं अपने तरफ से जितना कोशिश करता हूँ आपको पेशेंस, आपको जितना कॉन्फिडेंट देने के लिए, लेकिन फिर भी तो आपको बाय का और सेल का बटन तो आपको ही वहाँ पे दबाना है, ठीक है ना। तो आप अपने हिसाब से स्टडी करके कर सकते हैं, लेकिन स्टॉक में कोई मेरे हिसाब से प्रॉब्लम नहीं है। मैं स्टॉक में अभी भी बना हुआ हूँ, तो मैं अभी लॉस बुक नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि ये स्टॉक में मुझे अच्छा सा एक प्रॉफिट मिल सकता है। तो अब ये स्टॉक को मैं होल्ड करके चलूँगा, मैं ये मेरा व्यू है। आप अपना एनालिसिस के हिसाब से ज़रूर ये स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं, बाय भी करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक साल अगर होल्ड करेंगे फिर भी आपको 50% का गेन मिल सकता है। एक साल में स्टॉक बिल्कुल टच हो सकता है 7500 के पास में, ये तो मिनिमम 7500 के पास में स्टॉक बिल्कुल यहाँ हो सकता है। उसके बाद में एक बार यहाँ से चलना स्टार्ट हो गया ना, ऑपरेटर ने यहाँ से जब भगा के लेगा स्टॉक को, रोकेगा नहीं 10,000 से पहले, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।